राजनीतिक मेहमानों के साथ चर्चा की शुरू करते हैं। कांग्रेस की तरफ से हमारे साथ Neeraj Mishra बने हुए। नीरज, शुरुआत आपसे ही करूंगा। उत्तर भारत में हिमाचल के अलावा कुछ भी नहीं आपके पास बचा है। ये तीन राज्यों में जो करारी हार हुई है, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, क्या कांग्रेस का अहंकार ले डूबा, क्या कांग्रेस की गलत रणनीति ले डूबी, या फिर अब कांग्रेस को समझना होगा कि bjp से जो हम रणनीति अपना रहे हैं, ओबीसी कार्ड वाली जो क्षेत्रीय पार्टी अपनाती हैं, उससे हटकर हमें कुछ और सोचना होगा। कहां चूक हुई?
से आपके सामने रखता हूं, शायद मेरी बात क्लियर हो जाए। वो रामचरितमानस में एक पंक्ति है कि समर्थ के ना दोष गोसाई। आज भाजपा को जो प्रचंड बहुमत मिला, उसके बाद उनकी गलतियां तो सारी छुप गई, लेकिन हम लोगों ने जो भी अच्छा किया उसके ऊपर आज चर्चा नहीं हो रही है। और ये निश्चित बात है कि हम लोगों से कहीं ना कहीं अपनी रणनीति में, अपने आकलन में कुछ ना कुछ कमी तो रही, क्योंकि अगर इतना बड़ा अंडर करंट भाजपा के लिए इन तीन प्रदेशों में चल रहा था और हम उसको नहीं पढ़ पाए, तो वो हमारी कोई ना कोई कमी उसमें रही है। लेकिन उसके इतर ये भी देखिए कि तेलंगाना जैसे प्रदेश में जहां पर बीआरएस।
प्रधानमंत्री मोदी को आप सुन रहे थे। संसद के शीतकालीन सत्र की शुरुआत हो रही है। प्रधानमंत्री मोदी हर बार की तरह मीडिया से मुखातिब हुए। चर्चा हमारी चल रही थी। नीरज, आपने प्रधानमंत्री मोदी को सुना ही होगा और उन्होंने एक बार फिर तंज कसते हुए आपको कहा है कि भाई पराजय का गुस्सा आप संसद के अंदर मत उतारना, देश ने नेगेटिविटी को हराया है।
देखिए रवि भाई, पिछले संसद सत्रों में हमने जब भी विरोध किया वो देश के मुद्दों के लिए ही तो था। जब मणिपुर के ऊपर प्रधानमंत्री जी की चुप्पी रही और हम लोगों ने ये कोशिश की कि वो प्रधानमंत्री जी बात करें मणिपुर के ऊपर, तो हम तो देश का ही काम कर रहे थे। लेकिन मैं चर्चा पे वापस आके आपको ये कहना चाह रहा था कि वो तेलंगाना की जो प्रचंड बहुमत थी, जिसमें हमने भाजपा, एमआईएम और bjp का, बीआरएस की जो तिकड़ी थी उसको हराया, उसका भी विश्लेषण होना चाहिए। और ये जो बार-बार 2024 को लेकर हम लोग एक अतिशयोक्ति कर रहे हैं कि वो चुनाव ऑलरेडी डिसाइड हो गया है, उसके बारे में भी समझ लेते हैं। आज बयासी सीटों को अगर लोकसभा में इक्वेट करें इन चार राज्यों के परिणामों में, तो बयालीस में से लगभग पैंसठ छियासठ सीटें वो तो भाजपा के पास पहले से हैं, हम लोगों के पास तो सिर्फ छह सीट है। आज तेलंगाना जीतने से हमारा वो छह का जो आंकड़ा है वो बढ़कर पंद्रह, सोलह, बीस तो सीधा-सीधा हो जाता है। तो अगर उसको चौबीस के लिहाज से भी आप देखते हैं तो अभी सारी चीजें सामने हैं। और सबसे बड़ी बात, कल के चुनाव नतीजों के बाद रवि भाई, इस देश के अंदर महंगाई कम नहीं हुई।
हम्म।
वो जो साढ़े चार सौ का सिलेंडर इन्होंने गारंटी किया मध्य प्रदेश में, अब पूरे देश की जनता इनसे वो साढ़े चार सौ का सिलेंडर मांग रही है।
लेकिन नीरज जी, नीरज जी, इन चुनावों में सबसे बड़ी बात ये निकल कर भी आई है ना कि कांग्रेस तो ओबीसी कार्ड और जाति वाली राजनीति सीख रही थी या करने की कोशिश कर रही थी।
आप उसमें मत चलिए, आप अपनी गारंटीज पे रहिए, महंगाई पे रहिए। तो आप कर्नाटक जीत गए थे, ये ओबीसी जाति इस पे चले इसलिए आपको शिकस्त झेलनी पड़ी। ये भी तो, ये भी तो सीख मिली है ना।
रवि भाई देखिए, हमारा जो पूरा चुनाव प्रचार रहा पांचों राज्यों के अंदर, वो कांग्रेस की गारंटीज के इर्द गिर्द ही रहा, जिसके अंदर तेलंगाना ने हमें बहुमत दी। तेलंगाना की जनता ने कर्नाटक को देखते हुए कहा कि जैसे कर्नाटक में आपने सारी गारंटी पहले कैबिनेट में दे दी, वैसे ही आप हमारे लिए करेंगे। हिंदी पट्टी के अंदर अगर हम अपनी बात समझाने में असफल हुए तो हम उसका विश्लेषण कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको सच बता दूं, कांग्रेस पार्टी महात्मा गांधी, नेहरू, मौलाना आजाद की पार्टी है।
नहीं तो यही तो मैं पूछ रहा हूं नीरज जी, हिंदी पट्टी में, हिंदी बेल्ट में कांग्रेस क्या कंफ्यूज नजर आ रही है क्या? कभी जाति की तरफ चली जा रही है उसकी पॉलिटिक्स, कभी गारंटी की तरफ चली जा रही है जो आम आदमी करती थी, फ्री वाली ये ले लो, वो एक आइडेंटिटी नहीं बन पा रही है उत्तर भारत में खासकर। इसी वजह से कांग्रेस को उत्तर भारत में कामयाबी नहीं मिल रही है।
रवि भाई देखिए, हर चीज को देखने का एक परिप्रेक्ष्य होता है। 2018 में हम ये तीनों राज्य जीत के ही निकले थे और वहां पर हमने अपनी बातों से लोगों को कन्विंस किया था। आज मेरा ये कहना है, हम लोग अपनी विचारधारा जो अंतिम पंक्ति के आदमी के लिए काम करने की जो योजना है उसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं, लेकिन जब जनसंख्या में भागीदारी की बात आएगी तो उसके ऊपर भी तो बात करनी होगी।
हम्म
जाति इस देश का सच तो है। आज ओबीसी समाज अगर अपना रिप्रेजेंटेशन मांगता है,
यानी जाति, जाति आपका मुद्दा रहेगा अभी भी, इस हार के बाद जाति आपका मुद्दा रहेगा 2024 में।
देखिए जनसंख्या और जनसंख्या में जिसकी जितनी भागीदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी की बात तो हम लगातार करते रहेंगे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
तो हम तो सीधी सीधी बात।
इन, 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 इन राज्यों में आपको, आपकी सरकार में कितनी हिस्सेदारी अब बची है ये भी, ये भी देख रहा है, इसलिए सोचना तो पड़ेगा ही।